नमस्कार, Adhyatm aur Jyotish चैनल में आप लोग का स्वागत है। बहुत लंबे अंतराल के बाद मैं इस चैनल में वापस आया। बहुत से फॉलोअर ने मुझे फ़ोन मैसेज किया और ये कहा कि acharya जी, आपने bhavishya mallika को लेके जो बातें कही थी, ख़ासतौर से जो उड़ीसा के लोग एक अफवाह फैला रहे हैं, उसका भंडाफोड़ होना शुरू हो गया। मैंने अपनी भी गलती मानी थी कि मैंने बहुत जल्दी इन लोगों पे विश्वास कर लिया और बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये बहुत बड़ी गलती हुई और मुझे उनके साथ जॉइंटली सेशन नहीं करना चाहिए था। और ये मुझे पता लग गया था कि ये देश की जनता को मूर्ख बना रहे हैं bhavishya mallika के नाम पे। मैं bhavishya mallika के को कोई कमेंट्स नहीं करूँगा, लेकिन मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि वो भविष्य पुराण को पढ़ें, श्रीमद् भागवत पुराण को पढ़ें, kalki पुराण को पढ़ें, आपका जो कंसेप्ट है क्लियर हो जाएगा। संभल के बारे में जो बोलते हैं वो सरासर झूठ बोलते हैं, उन्हें कुछ नहीं मालूम है। उन्होंने अपने आप को प्रोजेक्ट करके पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने का काम किया, अपने बेटे को kalki बनाने का काम किया। अभी मैंने एक वीडियो देखा, दो चार दिन पहले का रिलीज हुआ है, बहुत अच्छा कैलकुलेशन किया है। मैं जो मैं उनका नाम भूल गया, और पत्रकार हैं वो, खोजी पत्रकार, बहुत बढ़िया। मेरे पास वक्त की कमी थी, नहीं तो मैं वहाँ तक पहुँच गया था। और <clears throat> कैसे एक व्यक्ति अपने पुत्र को kalki बना के, आजकल kalki की बाहर है, देखिए करीबन सौ kalki आए चले गए, और मैं जब इसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट लेके आया तब तक मुझे तीस पैंतीस कल्कियों ने घेर लिया। आज सब जा चुके हैं, कोई नहीं है। इनका क्या हिसाब किताब था कि इन्होंने, उड़ीसा वालों ने एक bhavishya mallika का एक सहारा लिया, एक प्रोपेगेंडा फैलाया। मुझसे किसी ने जानना चाहे कि आप कैसे फंस गए, तो मैं बताना चाहता हूं कि एक मल्टीनेशनल कंपनी के एक एम्प्लॉय ने मुझे अप्रोच किया और बताया, तो मैंने कहा कि ये सब बकवास है, लेकिन उसने बहुत रिक्वेस्ट किया। इसके बाद फिर ये लोग क्या करते हैं कि लोगों को घेरते थे और घेरने के बाद उसको मानसिक रूप से अपने ग्रिप में लेते थे। और वही वहाँ पे मैं थोड़ा सा चूक कर गया। और लेकिन जब मैंने उड़ीसा का विजिट किया तब मुझे डाउट हो गया कि यहाँ मामला कुछ गड़बड़ है। मेरे साथ विधायक सांसद लोग भी थे, एक दो आईएएस ऑफिसर भी गए थे और उन्होंने सब कहा था कि ये फ्रॉड आदमी है, फेक है, ये bhavishya mallika Ke Naam Par लोगों को गलत राय दे रहा है। फिर उनके ही ग्रुप के लोगों ने मुझको बताना शुरू किया कि ये लोग क्या कर रहे हैं, आश्रम में क्या हो रहा है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये लोग क्या करते हैं, ये एक अपना छोटे-छोटे लोगों को फंसाते हैं और फंसाने के बाद फिर जो होते हैं, ए, मुझे अच्छी तरह याद है इलाहाबाद के एक बुजुर्ग आदमी है, उनके सत्तर अस्सी हज़ार रुपये ले लिए। मेरे को एक बार बोला गया कि ए, प्रभु जो हैं वो समुंदर आएगा और ये हो जाएगा, उनके पाँव छुएगा। मैंने कहा क्यों? बोले समुंदर के, समुंदर उनका ससुर है। वैष्णो देवी के बारे में बताया कि वैष्णो देवी अब वहाँ नहीं रहती, वैष्णो देवी से उनका विवाह हो गया है और वो खंडगिरी में है। यहाँ पे डाउट होना शुरू हुआ कि कैसे ये भारत की संस्कृति को डैमेज कर रहे हैं bhavishya mallika Ke Naam पे। bhavishya mallika में ना तो उनका नाम ना उनके बेटे का नाम, ये एक पैसा कमाने का एक साधन बनाया। और अभी कुछ दिनों पहले एक इनके भक्त ने मुझे बताया कि 100 करोड़ का टारगेट है और प्रभु के लिए एक महल बनवाना है समुद्र के किनारे। हमारे देश की जनता बहुत भोली है और ये जो जितने भी ये धार्मिक लोग हैं ये लोगों को बेवकूफ़ बना के कैसे ठग लेते हैं। ऐसा नहीं है, कुछ लोग अच्छे भी हैं। आपको भागवत सुनना है तो अपने क्षेत्र के ब्राह्मण को बुला के और उनसे भागवत सुनिए, आपको अच्छा लगेगा। इन्होंने क्या किया, bhavishya mallika के नाम से किताबें छपवाई जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, बकवास कुछ नहीं है। अपने आप को प्रोजेक्ट करके अपने आप को बताना कि मैं ये हूँ। और सबसे बड़ी बात क्या है कि यदि आपने इनका विरोध किया तो बोलेंगे आपके घर में ये हो जाएगा, आपका बच्चा मर जाएगा, प्रभु ने आपको श्राप दिया है। और गैंग है, एक मोहन नाम के व्यक्ति हैं, उनका तो मैंने पता लगाया कि वो बोलते सब स्टील फैक्ट्री में काम करते हैं, उस नाम का कोई आदमी नहीं है वहाँ पे, पूरा पता लगवाया, पता नहीं क्या है। तो धन कमाने के लिए एक धर्म का सहारा लिया गया, bhavishya mallika को टूल यूज किया गया और किया जा रहा है, ऐसा नहीं है, पूरे पूरे देश में गैंग बना के ये लोग करते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आदमी मुझे लाया मल्टीनेशनल कंपनी में, आज हम लोग हंस के बात कर रहे थे, बोल रहे थे कि acharya जी आपने मुझे अच्छा निकाल दिया वहाँ से। राजस्थान के एक, एक सज्जन हैं, अरे साहब, वो जब बातें करते हैं तो ऐसा लगता है कोई डकैत बोल रहा है, ऐसा डराएंगे आपको। कई दिल्ली के आसपास की महिलाएं हैं, उनको ये बोला गया तुम गोपी हो, तुम ये हो, तुम वो हो, ब्रेन वॉश कर दिया। बनारस की एक लड़की है, उसको तो इतना ब्रेन वॉश किया, वो बनारस की लड़की सर्वदमन जी के पास गई जिन्होंने कृष्ण का रोल किया था, कि उनसे बोला कि प्रभु का जन्म हो गया है, प्रभु आ गए हैं, आप चलिए। तो उन्होंने भगाया उसको कि ये क्या नाटक है, भागो। तो ब्रेन वॉश करना, ब्रेन वॉश करके लोगों को एज अ टूल यूज करना, ये उड़ीसा के उस व्यक्ति का काम जो कि अपने आप को विष्णु यश बोलते हैं कि मैं विष्णु यश हूँ, अपने शब्दों को तोड़ मोड़ के उन्हीं के जो ग्रुप के लोग हैं उन्होंने बोला कि ये सब गलत कर रहे हैं, समझाया भी उनको कि आप गलत कर रहे हो। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि kalki पुराण, श्रीमद् भागवत पुराण, इन सब में, इवन गरुड़ पुराण, सब पुराणों में दिया हुआ है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तथ्यों के साथ किताब आपके सामने रख दूंगा कि ये किताब है, ये पेज है, आप पढ़ लीजिएगा। कहाँ संभल होगा, कहाँ एनर्जी प्रकट होगी, कब होगी, सब दिया हुआ है, उसको आप डिकोड कीजिए। और जब आप उसको डिकोड कर लेंगे तो आपको ज्ञान की प्राप्ति होगी। लेकिन मैं आपको बताऊं, आप अपने आप को इन उड़ीसा वालों के चक्करों से निकालिए, ये आपको लूट के बर्बाद कर देंगे। और अब तो क्या इनका बहुत बड़ा गैंग बन गया है, और जब ये गैंग के रूप में काम करते हैं तो माशाअल्लाह क्या होगा। मुझे दुख है सरकार इस बात को संज्ञान नहीं ले रही है, न तो उड़ीसा की सरकार न ये, क्योंकि हमारे यहाँ एक फ्रीडम है, और वो जो फ्रीडम है बोलने का, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है, उसमें बोलने के बाद जो है आदमी सोचता है कि वो कुछ भी अपनी दुकान खोल ले। इन्हीं के यहाँ 20 साल काम करने वाले आदमी ने मुझे जब फ़ोन करके बताया, उसकी रिकॉर्डिंग भी कहीं पड़ी हुई है, उसने जब आश्रम के अंदर की बातें बताई तो मैंने कहा कि क्या हो रहा है। तो गरीब आदमियों को फंसाना, फिर बड़े लोग उनको बड़ों के पास भेजना, एक माहौल क्रिएट करना, ग्रिप में लेना, हिप्नोटाइज करना, ये इनका काम रहा है। और ये, ये, ये अपने पुत्र को, एक 18 साल के लड़के को अब भगवान बना के बिठा देना, कमाल की बात है। ये वीडियो मैंने इसलिए आप लोग के बीच में लाया, ये मन की अपनी एक बात थी। मैं मानता हूँ कि यहाँ पे एक गलती मेरे से हुई, मुझे इतनी जल्दी उनके साथ में नहीं आना चाहिए था।
डाउट था। लेकिन ये क्या करते हैं कि आपको ऐसे हिप्नोटाइज करने की कोशिश करेंगे कि आप उसमें फंस जाते हैं। मैंने बहुत से लोगों को निकाला है वहाँ से, और मैं फिर रिक्वेस्ट करूँगा कि सब लोग निकल के अपने दैनिक जीवन में, अपने कार्य में जुट जाइए, अपने धन को मत बर्बाद करिए। परमात्मा जब आएगा तब आएगा, प्रभु जब आएंगे तब आएंगे, वो वहाँ पे कुछ नहीं है और कोई संबल उम्बल वहाँ पे नहीं है। ये सब जो होता है ना उत्तर प्रदेश की धरती में होता है, उत्तर प्रदेश की। और प्रभु जब भी अवतरित होते, जन्म नहीं लेते, वो प्रकट होते हैं। तो जब प्रकट होंगे तो सबको पता लगेगा। अभी आप अपने आप को मत परेशान कीजिए, अपने जीवन को जिए। और एक मित्र ने बहुत अच्छे तीन चार वीडियोस निकाले हैं, मैं देख तो नहीं पाया क्योंकि बहुत ट्रेवल कर रहा था मैं, और उन्होंने भंडाफोड़ किया है और मैं चाहूँगा कि वो अच्छा काम करते रहें, बहुत अच्छी बात है। और मैं आगे इनके गैंग के कुछ लोगों के नाम भी बताऊंगा कि ये कैसे प्रोजेक्ट करते हैं। इन्होंने एक प्रोजेक्ट किया हुआ है कि किसी दो तीन आईएएस ऑफिसर्स के बारे में कि वो आते हैं, पता नहीं क्या क्या कहानियाँ सुनाते हैं। थोड़ा सा आप लोग संभल के रहिए। और मैं ये वीडियो में के माध्यम से उस व्यक्ति को धन्यवाद देता हूँ जिसने इनके बारे में काफ़ी कुछ बताया, और मैं उन लोगों को भी देता हूँ जो मेरे संज्ञान में ये चीज़ लाए। मैं अगले वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन दूंगा और आपको बताऊंगा कि हमारे जो अठारह पुराण हैं उनमें सब कुछ दिया हुआ है। और bhavishya mallika ये बोलते हैं, जो पंचसखा की कहानी सुनाते हैं ना, ये सब काल्पनिक कहानियां हैं, कुछ नहीं है, ना कुछ हुआ है और ना होगा। जो कुछ भी है हमारे अठारह पुराणों में है। कृष्ण साक्षात हैं, आज भी हैं, किसी की कोई कमी की ज़रूरत नहीं है, ना कहीं कुछ डरने की ज़रूरत है। मस्त रहो और बस कृष्ण के मंत्र का, बीज मंत्र का जाप करो। और ये जो पोंगे पंडित लोग हैं, ये जो अफवाह फैला रहे हैं bhavishya mallika के नाम पे, इनका कोई पुत्र kalki नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई प्रभु नहीं, और ना ये खुद एग्जिस्ट करते हैं। बाकी आप लोग की मर्जी है। मेरा एक सुझाव था, निकलिए, जैसे उस पत्रकार ने वीडियो के माध्यम से बताया, आप लोग भी अपने अपने व्यू शेयर कीजिए, उनसे जुड़ के अपने मन की बात बताइए, क्योंकि मेरा तो बहुत व्यस्त लाइफ है, मैं टाइम नहीं निकाल पाता। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो हैं इस चंगुल से निकलें और बचें और अपने जीवन को जिएं। नमस्कार।